देखिए ये बहुत ही अच्छा और स्टैंडर्ड क्वेश्चन है ग्राफ का, आपको इसको बहुत ध्यान से देखना चाहिए, है ना। इसमें अपन को वी एक्स ग्राफ दिया है, ध्यान दें वी एक्स, ठीक है। अब इस वी एक्स ग्राफ से आपको एक्सेलरेशन कैलकुलेट करना है ना। तो सबसे पहले तो आपको इस ग्राफ को देख के ये लगेगा कि आप कुछ स्लोप निकाल के, कुछ निकाल के कुछ कर पाएंगे, है ना। तो एक्चुअल में सबसे पहले तो आपको क्या करना चाहिए, इसका इक्वेशन लिख लेना चाहिए। इस ग्राफ का स्ट्रेट लाइन है, स्ट्रेट लाइन का इक्वेशन अपन ने पढ़ा है y is equal to m x plus c. तो यहाँ पे y की जगह है v, ठीक है, x की जगह तो x है, तो एम एक्स प्लस सी। तो सबसे पहले आप देखें c तो आपको दिख ही रहा है 4, अब बचा m और निकालना है ना। तो m यहाँ पे क्या होगा, सबसे पहले तो नेगेटिव दिख ही रहा है m, m नेगेटिव है, ठीक है। ये एंगल आप देख सकते हैं, ये 90 डिग्री से, और ये कितना होगा फोर बाई टू यानी माइनस टू। तो इक्वेशन अपना बन रहा है माइनस, मतलब इक्वेशन अपना बन रहा है v is equal to minus two x plus four. अब देखिए इसके बाद आपको पता है एक्सेलरेशन का मतलब क्या होता है, d v by d t. इसके लिए एक फार्मूला और आपने पढ़ा होगा, v d v by d x, ये भी एक्सेलरेशन के इक्वल होता है, ये वाला। तो इसका यहाँ यूज कर देंगे अपन। तो इसका डिफरेंशिएशन अगर अपन कर दें विद रिस्पेक्ट टू एक्स, तो अपने पास आ जाएगा आंसर कितना, माइनस टू। इसको किससे मल्टीप्लाई और करना है, v से। ध्यान दें इस फॉर्मूले पे, ध्यान दें आप इस फॉर्मूले पे, ये भी एक्सेलरेशन के इक्वल। तो ये d v by d x हमारा आया है 2, और ये वेलोसिटी का इक्वेशन ये है, तो यानी एक्सेलरेशन हो जाएगा minus two minus two x plus four. इसको आप सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे आएगा four x plus eight, sorry minus eight, four x plus minus eight, तो ये आंसर 4 हो जाएगा, ठीक है। चलिए, तो ये एक अच्छा क्वेश्चन है ये।